इसके जैकपोट मैच पिछले मैच से स्टार्ट हो गए है और आपने हमारे विनिंग देखी होगी पिछले दोनों मैचेज में हमने अच्छी विनिंग की और बेस्ट कॉम्बिनेशन बना करके मैं पहले आपको विनिंग दिखाता हूँ कल की अगर विनिंग की बात करूँ विमन्स IPL में इस कॉम्बिनेशन के साथ हम गये थे कैप्टन हमारी एम कैप थी इसके लाव वाइस कैप्टन हमने लैनिंग को बनाया था सिफाली वर्मा को बनाया था लिया था अपने टीम में सिफाली वर्मा को बहुत कम लोगों ने लि करोड और रुपए के लाइब विनिंग कुछ के वीडियो आपको आमारी चैनल में दिख जाएंगे RCB की टेंग की बात करें यानि बैंगलोर की टेंग की बात करें एक मैच खेला है जीत कि आ रही है गुजराद की टेम एक मैच खेली है वहार के आ रही है एम चिनना स्वामी स्टेडियम बैंगलूरू में मैच हो रहा है जो कि अल ओवर अगर आप IPL वगरे मेंस का भी देखो इंटरनेस्टल भी देखो तो यहाँ पर एक बैटिंग किछी देखने को मिलती है और यहाँ पर अभी तक चार मैचेज हुए है बैटिंग सेकंड करने वाले टीम ने तीन मैच जीते है बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम ने एक मैच जीते है तो यहाँ जो मैचेज हुए है तीन मैच का रिकार्ड यहाँ है और एक मैच कल हुआ था ठीक है? पहले इन तीनों मैच को देख लेते हैं कल वाले मैच को भी देख लेते हैं गुजरात ने 126 बनाया, मुंबाई ने इसको चेस कर लिया पेसर ने जाना विकेट लिये, स्पीनर को भी मिले अब चुकि विमेंस का मैच है तो स्पीनर को भी विकेट जरूर मिलेंगे हमेशा RCB ने बनाया 157 और 2 रन से मातर यूपी विमें हार गई थी जबकि चेस होना चाहिए था यहाँ पे केवल स्पीनर को ही विकेट मिले पेसर को एक ही विकेट मिला 171 बनाया देली ने और मुंबाई ने इसको चेस कर लिया पेसर ने 7 विकेट और 4 विकेट स्पीनर जो मैच हुआ था उसमें यूपी मातर 119 ही बना पाई और 9 विकेट से डेली कैपिटल ने इसको चेस कर लिया 9 विकेट गिरे उसमें किसने लिये यह देख सकतू इस्पिनर राधायादव स्पिनर है 4 विकेट लिये सदर लैंड ने 1 विकेट लिये ब्लस यहाँ पे एम कैप ने 3 विकेट लिये सदर लैंड और एम कैप तो पेसर है और यह जो अरुणिधती रेड़ यह देखना पड़ेगा यह क्या है यह भी पेसर है ठीक है तो यहाँ पे 5 विकेट लिया पेसर ने चार विकेट इस्पिनर ने लिया पहली इनिंग में इसके अलावा सेकेट इनिंग में जो एक विकेट मिला था इस्पिनर को एकलिस्टोन को अब यहाँ पे दोनों टीम का स्टैट्स देख लेते हैं एस मेगना का अच्छा रिकॉर्ड है एक ही मैच खेला है उसमें तिरपन बनाया था आपने देखा भी इसी सीजन बैत मुनी ने पांच मैच में 243 बनाया है रिसेंट फॉर्म अच्छी है लॉरा विल्वरेट की रिसेंट फॉर्म अच्छी है रिचा गोस को गाड़नर ने पांच बार 40 बॉल में आउट किया है बाकी अगर प्लियर्स बैटल देखना है तो वो आपको यहाँ पर दिखेगा कोई ज़्यादा नहीं है मैं रेट करके बता देता हूँ गाड़नर ने सोफी डिवाइन को 50 बॉल में 3 बार आउट किया है लेकिन रन भी बहुत खाये है 108 रम बनाए है यहाँ पे गाड़नर के अगेंच्ट सोफी डिवाइन ने लीत अहू ने 54 बॉल में 2 बार आउट किया है सोफी डिवाइन को गाड़नर ने स्मृती मंधाना को 87 बॉल में 3 बार आउट किया है 75 रन बनाए है इसके अलाबा Gardner और रिचागोस का मैंने उपर ही आपको मेंसेन कर दिया रन यहाँ पर दिख रहा है 52 रन भी बनाए है इसके बाद आगे चलते है सोफी डिवाइन ने 20 बॉल में 2 बार आउट किया ऐलेच फिल्ट को मॉलिनेक्स ने 22 बाल में 2 बार आउट किया अलेच फिल्ट को 13 रन भी बना पाई है तो यह दोनों काफी अच्छा प्लियर्ज बैटल है रन जाना नहीं बना पाई है टीम वेहर हैम ने 18 बाल में 2 बार आउट किया गाड़नर को और एंडी क्लेर्क ने 23 बाल में दोनों में ही आरसीवी ने अच्छा किया गुजरात ने भी अच्छा किया यहाँ पर गुजरात के दरफ से वल्वरेट ने अच्छा किया गाड़नर है मेगना ने अच्छा किया सोफी डिवाइन ने लगबख सेंचुरी मारी थी मंदानन ने अच्छा किया और एस पार्टिल ने दो विकेट लिये गुजराथ की तरफ से 201 यहाँ बना 190 यहाँ पर यहाँ पर एश देवल ने 67 बनाया, गार्डनर ने 3 विकेट लिया दोनों जगा गार्डनर का नाम आया Sophie Divine का दोनों जगा नाम आया S Partill का दोनों जगा नाम आया Alyssa Perry का यहाँ पर नाम आया प्लस यहाँ पर Renuka Singh ठाकुर ने एक विकेट दिया अब यहाँ पे प्लेंग एलेमेंट देख लेते दो वोडिंग की Sophie Divine flop हुई थी पॉलिंग भी एक ही ओवर कराया था आपको पता है वर्ल्ड क्लास प्लेयर है तो अच्छा कर सकती है S. Magna यहाँ पे फ्लॉप होई थी S. Mrithi Manthana फ्लॉप होई थी S. Magna ने तिरपन मनाये थी तो S. Mrithi Manthana जाना तर देखा गया है second batting करते हुए जब chase करना होता है और low score रहता है तब वहाँ पे अपना दम दिखाती है, ऐसे यह flop player है जबकि इंको बहुत सारे, सबसे जारा price में खरिदा गया था पिछले साल तो मैंने आपको बोला था, कि बड़ी-बड़ी player से गार्डनर खेल रही है मैगजराथ खेल रही है, और बहुत बड़े-बड़े उतनी consistent नहीं है grandling में try करना बले ही तिरपर मनाया, ऐलिसा पैरी हमेशा important रहेंगी, रिचा गोस consistent player है, important है वेर हैम बहुत सांदार player है, बैटिंग भी अच्छी कर लेती है, मॉलिनेक्स बहुत अच्छी player है, ऐस पार्टिल बहुत अच्छी player है इनको नहीं लेना है आसा को 5 wicket ले लिया था आसा ने, तो आप चाहो तो try कर सकते हो, spinner है तो लगातार consistent भी दिख रही है, चाहो तो try कर सकते हो, हमने पिछले match पे इनको लिया था, नियूच की basis पे रेनका सिंग, balling बहुत अच्छी कराती है, run भी कम देती है, बट इनको wicket कम मिलता है, yorker वगरे फेकती है ishtum to ishtum फेकती है wicket कि इनको ज़्यादा मिलता है जो कि slower ones का इस्तमाल करते है wicket से दूर ball रखते है तो बड़ा sort मारने एक चक्कर में catches वगरे होते है bets में, तो उनको ज़्यादा wickets मिल जाता है, बट इनको ज़्यादा wickets मिलता है, बट इनको ज़्यादा wickets नहीं मिलता है, लगिं कई बार जब उपने rhythm में आती है, तो 5 wicket, 3 wicket 2 wicket ऐसे ले जाती है तो बड़ी player है, इंडिया की international match खेलती है आगे चलते हैं, कुछ bench में प्लेयर है यहाँ आपर देख सकते हो, कैथी क्रॉस भी अच्छी प्लेयर है, एंडि क्लार्क भी अच्छी प्लेयर है बागे कोई खास प्लेयर है नहीं, बेंच में तुरे टीम की बात करें, वेदा करस्नबूर्ती को भूल के ही मत लेलना टीम में, बहुत बिकार प्लेयर है बैत मुनी आपके लिए मस्ट प्लेयर है एच देखल भी अच्छी प्लेयर है कई बार इन्होंने काफे अच्छी बैटिंग की है हेट टू हेट में भी एक जिगह नाम आया था साइड यही 67 है बहुत अच्छी प्लेयर है बट उतनी कंसिस्टेंट नहीं है इसलिए स्मॉल लिग में जगह नहीं बन पा रही है लिच्फिल्ट भले ही लगतार फ्लॉप हो रही लेकिन यह आपके लिए मस्ट प्लेयर है हार्ड इटिंग बैट्स में नहीं पूरे WBBL में इन्होंने अच्छा प्रफॉर्मेंस किया इंटरनेशनल में भी अच्छा प्रफॉर्मेंस किया अच्छी प्लेयर है हेमलता को नहीं लेना है गाडनर तो कैफ्टेंग की चुए इसा इंपोर्टेंट है कि ये ब्राइस बहुत सांदार प्लेयर है इनको लेके चलना है इसके बाद यहाँ पर एस राना भी अच्छी प्लेयर है भले ही लाज मैच विकेट नहीं मिला तो फिलाल के लिए इस्पेनर है विकेट मिल सकता है बट फिलाल मेरी टीम में जगह नहीं बन पाएगी तो टी कवर की बात करें लेफ्ट आम मेडियम फास्ट है जितने लेफ्ट आम मेडियम फास्ट बॉलर्स होते है उनको विकेट मिलते है बैटिंग से भी इन्होंने अच्छा किया इनको आपको लेकर चलना है तो हो आपके लिए इंपोर्टन है मेगना से इंग कुछ खास नहीं कर पारे यह इंटरनेशनल मैचे से भी काफी समय से दूर है पहले लगातार खेलते हैं अब उतना दिखाई नहीं देती है उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है फुलवरेट खेलते हैं तो इंपोर्टन रहेंगी और यहां पे कोई खास प्लेयर नहीं है अब बास करते हैं ड्रीम 11 टीम की चुकी है यह बैटिंग पिच है रन बहुत बनते हैं विकेट भी गिरते हैं बट यहां पे इंपोर्टन बैट्समेन मैं लेकर चलूँगा यह दोनों इंपोर्टन है आप रिजया को उसको हटा भी सकते हो बैटिंग थोड़ी नीचे आते हैं लेकिन बैटिंग जरूर आएगी अच्छी प्लेयर है विकेट कीपिंग से पॉइंट देंगी यहां पे एस पार्टिल अच्छा ऑपसर है टी कवर ने लाश्ट पाच विकेट लिये थे यह सबी आपके लिए अच्छी पिक हो सकती है तो अगर इंको लेना है फिर आपको बैट्समेन हटाना पड़ेगा जैसे लिच्फिल्ड का सेलेक्शन कम है इनको हटाना पड़ेगा प्लस यहां पे आप किसी को मॉलिनेक्स को हटा सकते हो तो यह सब कर सकते हो अपने एक और्टिंग फिर आप टीम बनाना है मेरे एक और्टिंग यह सही कॉम्बिनेशन है कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो गार्डनर है कैप्टन की नंबर वन चोईस इसके अलावा एलिसा पैरी है सोफी डिवाइन कभी-कभी तो बहुत बड़ा परफॉर्मेंस करती है फिर अगले मैच में ही वो या तो बॉलिंग नहीं करती है या तो बिल्कुल फ्लॉप हो जाती है तो यही हाल है इनका वैसे यह भी कैप्टन की अच्छी चोईस है तो यह तीन सबसे बेश्ट पिक है CVC की बागे मूनी को आप जानते ही हो बड़ी प्लेयर है अच्छा परफॉर्मेंस करती है विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देंगी बागी कोई खास मेरे को नहीं दिख रहा है तो सब कुछ मैंने बता दिया पेड मेंबर्सिप की अगर मैं बात करो 914-0233-474 यह हमारा वाटसेफ नमबर है हमारा चार्ज मार्केट में सबसे अड़ा हाई है विनिंग भी सबसे जड़ा हाई होती है आगे आने वाले मैचेश में आपको बहुत बड़ी विनिंग हमारी और भी देखने को मिलेगी जैसा मैंने बताया था मार्केट में कोई प्रॉफिट नहीं कमाने वाला है ना तो WPL में ना तो PSL में जैसे जैसे सिरिच खतम होने वाली होगी जा आप पीछे मुड़ के देखोगे तो जितने लोग मार्केट में सभी लॉस में रहेंगे प्रॉफिट में कौन रहेगा केवल सागा फ्लैसबैक हा हमारे मेंबर्स क्योंकि हम लॉंग टम गोल ले करके चलते हैं एक मैच में प्रॉफिट होने पे हम ओवर एकसाइटेड नहीं होते हैं अगर हमने प्रॉफिट कमाया भी है तो भी हमारे एकॉर्डिंग कई बार होता है ये कॉमिनेशन सही नहीं था वो हमारा लग था कि हमने विन कर लिया जैसे कल याकूब वाला आपने देखा याकूब ने एक ओर में चार विकेट लिये पीएसल में अगर आपने उसको लेने की वज़े से अगर आपने जीत हासिल किये तो आप आने वाले मैचिच में आपको लॉस होगा क्योंकि वो कॉम्बिनेसन में वो फिट नहीं हो बैटने वाले प्लियर थे इस्पीनर को मदद करने वाले वो पिछ नहीं थी उन्होंने विकेट लिया नहीं बैटस्मन ने विकेट दे दिया था प्लस वहाँ पे एक बॉलर का ओवर काटा गया था otherwise उनको balling ही नहीं मिलती तो इस तरीके एक खराब combination की वज़े से अगर आप जीतते हो तो आपको उसी समय improvement करने ही ज़र्वत होती है otherwise आने वाले matches में आपको loss होगा तो हमारे पैस समय PSL और WPL का package है आप ले सकते हो, हमारा charge market में सुस्या रहाई है अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, आपका होश्ट अन्जो संगुरी साइनिंग आउट, बबाए